सो हेलो फ्रेंड, अगर आपके घर में भी है कोई न्यू बॉर्न बेबी और आपको उसके नेल ट्रिम करने में दिक्कत हो रही है, हालांकि दिक्कत होती है, हम नेल कटर यूज नहीं कर सकते, हम कैंची यूज नहीं कर सकते, ब्लेड नहीं यूज कर सकते, कहीं ऐसा ना हो कच्चा नाखून कट जाए, बस यही तो सोचता है इंसान। तो ऐसे में बेबी के नाखून काटना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। तो ऐसे में भाई इसी को देखते हुए मैंने ये मंगाया है प्रोडक्ट, ये है Baby Nail Trimmer. तो चलिए इसको अनबॉक्स करके मैं आपको दिखा देता हूँ क्या वाकई ये बेबी के नेल्स जो है ट्रिम कर सकता है। यहाँ देखिए गाइज, ये कुछ इस तरीके की पैकिंग में मिल जाता है। एंड इसके ऊपर क्या-क्या मेंशन किया गया है, इसमें आपको मिल जाते हैं सिक्स हेड मिल जाते हैं। और सिक्स हेड इसलिए मिलते हैं गाइज, ये बेबी के लिए ही यूज नहीं होता है, बल्कि इसको अडल्ट भी यूज कर सकते हैं, हम तुम भी यूज कर सकते हैं। लेकिन मिलता ये Baby Nail Trimmer के नाम से ही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसमें मिल जाता है आपको फोर वर्किंग मोड्स मिल जाते हैं, थ्री सिक्सटी डिग्री मॉडरेट रोटेटिंग मिल जाती है। बाकी यही कुछ है गाइज इसके अंदर। एंड इसमें अलग अलग तरीके के हेड्स मिलते हैं। अब वो हेड्स किस किस तरीके से काम करते हैं, कौन सा बेबी के ऊपर काम करेगा, कौन सा अडल्ट के ऊपर काम करेगा, ये सारी चीजें आज की वीडियो में क्लियर होने वाली हैं। यहाँ देखिए फ्रेंड, इसको मैं अनबॉक्स करता हूँ। ये देखिए गाइस, ये आ गया हमारे पास Baby Nail Trimmer. एंड इसके साथ ही आपको मिल जाती है एक यूजर मैनुअल। इसमें सारा कुछ लिखा गया है, कौन सा इसका व्हील हेड है वो किसमें काम करेगा। एंड यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके के केस में मिल जाता है। सो फ्रेंड, इसकी जो पैकेजिंग है भाई वो काफी ज्यादा शानदार है। एंड इसका जो केस है वो प्लास्टिक का मिल जाता है। एंड यहाँ से आप इसको ओपन कर सकते हैं। ये सारे जो रखे हैं ये सारे व्हील हेड हैं। एंड यहाँ पर मिल जाती है आपको मशीन। सो फ्रेंड, यहाँ देखिए ये है मशीन का फर्स्ट लुक। यहाँ पर मिल जाएगा आपको एक मोटर, यहाँ मिल जाएगा आपको एक बल्ब एंड यहाँ पर मिल जाएगा भाई सेल डालने का ऑप्शन। यहाँ देखिए, यहाँ पर दो सेल इसमें पड़ने वाले हैं। इसमें आपको इंक्लूड सेल नहीं मिलते हैं, आपको मार्केट से लेके डालने पड़ेंगे। एंड यहाँ पर देखिए ये मिल जाता है आपको पावर स्विच। तो इसका क्या सीन है, आर वन, are to और एल वन, एल टू। तो बीच में रखेंगे बंद हो जाएगा, एल वन पे करेंगे जो रोटेटिंग सिस्टम है वो लेफ्ट साइड होने वाला है एल वन पे, और स्पीड जो है एल वन पे थोड़ी कम रहेगी और एल टू पे स्पीड थोड़ी ज्यादा रहेगी। आर वन पे स्पीड कम रहेगी, are to पे ज्यादा रहेगी। जीरो पे रखेंगे तो ये मशीन जो है ऑफ हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं इसके व्हील के बारे में, कौन सा व्हील आप बेबी के ऊपर यूज करेंगे। इसके डब्बे पे सारा कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पर देखिए फोर बेबी किट्स। यहाँ देखिए गाइज, ये जो पिंक वाला हेड है ये आपको जीरो से थ्री मंथ का अगर बेबी है आपका तो सॉफ्ट टाइप है ये, तो आप उसमें यूज कर सकते हैं। ये जो ग्रीन कलर का आप हेड देख रहे हैं ये चार महीने से ग्यारह महीने का अगर आपका बेबी है तो आप इस हेड को यूज कर सकते हैं। एंड बारह महीने का बेबी है तो आप ये ब्लू वाला यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे आ जाता है फॉर अडल्ट। अडल्ट के लिए आप ये वाला यूज कर सकते हैं। ये मेटल ग्राइंडिंग है एंड ये सॉफ्ट पॉलिशिंग है। आप नेल्स की पॉलिशिंग भी इसके द्वारा कर सकते हैं। एंड यहाँ पर देखिए सारे व्हील अपने अपने हिसाब से रखे हुए हैं। ये वाला बेबी का हो गया एंड ये चार से ग्यारह महीने का हो गया एंड ये वाला जो है ट्वेल्व मंथ का हो गया और ये वाला जो है ये अडल्ट के लिए आ जाता है। तो चलिए फ्रेंड अब डालते हैं इसमें बैटरीज।
और देखते हैं इसकी टेस्टिंग करके। अब इसका लगाते हैं हम ढक्कन। अब यहाँ देखिए फ्रेंड, हेड हम किस तरीके से लगाएंगे। यहाँ पर कुछ होल दिख रहा है, इसमें सीधा इस तरीके से फिट कर दें, ठीक है। अब ये फिट हो चुका है। अब हम इसको चला के देखते हैं। ये देखिए इस टाइम जो है रोटेट कर रहा है और मोटर की पावर मैं कहूँ तो अभी तो फिलहाल ज़्यादा नहीं लग रही है, बट ये बेबी के नेल ट्रिम कर पाएगा या नहीं ये तो मैं कह नहीं सकता, वो तो हम इसका रिजल्ट देखने के बाद ही बताएंगे। अब इसको निकालना भी काफ़ी ज़्यादा ईजी है। आप इस तरीके से खींचेंगे बाहर की तरफ तो ये हेड जो है आराम से निकल जाता है। तो चलिए फ्रेंड, हम लगाते हैं ये पिंक वाला हेड और देखते हैं बेबी के नेल ट्रिम करके। तो चलिए फ्रेंड। सो फ्रेंड, यहाँ पर आप बेबी के नेल्स देख सकते हैं और मेरा भी देख सकते हैं, मेरे भी बड़े हो रखे हैं। एंड यहाँ पर आप पहले बेबी के ही देख लीजिए क्योंकि बेबी के नेल्स जो है काफी ज्यादा सॉफ्ट होते हैं। तो चलिए ये वाला हेड हमने लगा लिया है और इसको रोटेट कराते हैं। तो अभी हम रखेंगे स्पीड नंबर वन पे क्योंकि बेबी है भाई, हमने भी ट्राई किया नहीं है। तो अभी मैं लेफ्ट घुमाऊंगा, नाखून उस साइड मुड़ा हुआ है। तो चलिए फ्रेंड, अब इसको ट्राई करके देख लेते हैं। सो फ्रेंड, यहाँ देखिए रिजल्ट आपके सामने है और बेबी के नेल्स हमने जो है ट्रिम कर दिए और जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ बिल्कुल ही ट्रिम हो चुके हैं। यहाँ पर रिजल्ट आपके सामने है और स्किन पर इसका कोई भी असर नहीं होता है, जैसे कि सिर्फ नेल्स इससे ट्रिम होते हैं। एंड अगर आपको डर हो कि स्किन भी जाती है इससे, बट ऐसा नहीं होता है, स्किन भाई सेफ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और बेबी के नेल्स जैसे कि क्या होता है कि सॉफ्ट ज़्यादा होते हैं तो ये आराम से जो ग्राइंड हो जाते हैं। सो फ्रेंड, बेबी के नेल जो है हमने ट्रिम करके देख लिए और उसमें अच्छा रिजल्ट हमें मिला। तो आपने सब कुछ देख लिया। अब बात करते हैं एडल्ट के बारे में। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये निकाल लिया एडल्ट वाला ग्राइंडिंग व्हील और मैं इसको फिट कर देता हूँ। और अब मैं अपने नेल ट्रिम करके देखता हूँ क्या ये हमारे पर काम आ सकता है। तो चलिए फ्रेंड, गाइज ये वाला नेल आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं इसको फुल स्पीड में एक बार घुमा के देख लेता हूँ। तो चलिए अब हम ट्राई करते हैं इसको सब कुछ। ओ भाई, इस पे हल्का हाथ रखना पड़ेगा, ज़्यादा टाइट रखोगे तो कुछ नहीं होने वाला है क्योंकि इसकी मोटर जो है इतनी ज़्यादा पावरफुल नहीं है, बट ठीक है। ये देखिए जैसा कि मैं यहाँ पर देख रहा हूँ गाइस, ये देखिए मशीन जो है रुक जा रही है। अगर मैं थोड़ा सा इस पे वज़न रख रहा हूँ या फिर ज़ोर से ट्राई कर रहा हूँ, हालांकि हल्के हल्के तो अच्छा खासा ठीक हो रहा है, बट ये रुक जा रहा है गाइस। और मुझे नहीं लगता कि ये हमारे यूज़ में आने वाला है क्योंकि बेबी के नेल्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं एंड ये हमारे नेल्स नहीं ट्रिम कर पाएगा। चलिए इससे घिस के एक बार हम देख लेते हैं। चलिए फ्रेंड, ये देखिए ओहो, ये वाला तो कुछ सही काम कर रहा है गाइस, ये वाला ठीक काम कर रहा है गाइस, बट इसमें टाइम काफ़ी लगेगा। सो फ्रेंड यहाँ देखिए मैंने थोड़ा सा इस पर ट्राई करके देखा है, इससे आप एज सही कर सकते हैं। इससे ये जो नाखून जो आपके एज नहीं हो पाते हैं, बट आप इससे ठीक कर सकते हैं।
तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके फाइनल रिव्यू के बारे में, इसको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। भाई मैं इसके बारे में बताऊं तो ये बेबी के ऊपर बहुत ही बढ़िया काम करता है, क्योंकि उसके नेल्स जो है काफ़ी सॉफ्ट होते हैं और इससे आसानी से ग्राइंड कर सकते हैं आप इसके द्वारा। एंड अगर आप चाहें कि आप इसको अडल्ट भी यूज़ कर सकते हैं, हमारे तुम्हारे लिए यूज़ करेंगे तो गाइस ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारे जो नेल्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड होते हैं एंड इसमें जो मोटर लगा हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा है एंड इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है। तो ये Baby Nail Trimmer के नाम से आता है, तो ये बेबी के ऊपर ही काम करेगा। अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो इसका प्राइस मेरे को पड़ गया है टू एट्टी नाइन रुपीज़ का। आपके भी घर में है कोई न्यू बॉर्न बेबी, अगर आप उसके लिए मंगाना चाहते हैं इस प्रोडक्ट को तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप इसको इजीली परचेस कर सकते हैं। सो गाइस कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, धन्यवाद, thank you, bye bye.